आइए आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल में देखें और सीखे The Knitting Channel में। तो मैं आज जा रही हूँ thalposh बनाने। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले सिक्स चेन लेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स। सबसे पहली वाली चेन में डालेंगे और इसे ज्वाइंट कर लेंगे हम। अब यहाँ से हम थ्री चेन लेंगे, वन टू और ये थ्री, इसके अंदर डालेंगे और डबल क्रोशिया करते हुए बारह डबल क्रोशिया कंप्लीट करेंगे। ये टू हो गए, ये थ्री, इसी तरह से बारह डबल क्रोशिया कंप्लीट कर लें। इस तरह से करते हुए हमने इसे बना लिया। यहाँ सबसे पहली वाली चेन पे यहाँ जाएंगे और यहाँ पे इसे ज्वाइंट कर लेंगे। थ्री चेन लेंगे, वन टू और ये थ्री, इसी चेन में डालेंगे, डबल क्रोशिया करेंगे। टू चेन लेंगे, वन और ये टू, क्रोशिया पे धागा लेंगे। दूसरे वाली चेन में आएंगे और यहाँ भी हम टू डबल क्रोशिया बनाएंगे, one double crochet, two double crochet, one two chain. फिर से दूसरे वाली चेन पे आएंगे और वहाँ भी हम टू डबल क्रोशिया करेंगे, वन डबल क्रोशिया और ये टू डबल क्रोशिया। फिर से टू चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट वाली चेन पे टू डबल क्रोशिया करेंगे। इसी तरह से पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे हम। इसी तरह से करते हुए हमने ये पहली राउंड कंप्लीट की है। तो one two three third chain पे डालेंगे और यहाँ पे इसे ज्वाइंट कर लेंगे। यहाँ पे फिर से हम थ्री चेन बनाएंगे, वन टू और ये थ्री। ये हमारा फर्स्ट डबल क्रोशिया है। सेकंड पे हम टू डबल क्रोशिया बनाएंगे हम। सेकंड चेन पे डाला हमने, यहाँ पे टू डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन डबल क्रोशिया और ये टू डबल क्रोशिया। फिर से टू चेन लेंगे, वन और ये टू। यहाँ टू डबल क्रोशिया है तो फर्स्ट वाले पे वन डबल क्रोशिया करेंगे, सेकंड वाले पे टू डबल क्रोशिया करेंगे। टू चेन लेंगे, वन टू। फिर से फर्स्ट वाले पे वन डबल क्रोशिया करेंगे, सेकंड वाले पे टू डबल क्रोशिया करेंगे। फिर टू चेन लेंगे, वन टू। इसी तरह से कंप्लीट करेंगे हम थर्ड राउंड। तो देखिए वन टू थर्ड राउंड हमारी कंप्लीट हुई। यहाँ पे इसे ज्वाइंट करेंगे फर्स्ट वाली चेन पे, वन, टू, थ्री चेन लेंगे। इसे पहला डबल क्रोशिया काउंट करेंगे, सेकंड में डालेंगे, वन डबल क्रोशिया करेंगे। अब थर्ड वाले चेन पे टू डबल क्रोशिया करेंगे। तो ये हमारी फोर्थ राउंड है। हर लास्ट वाली चेन पे हम दो डबल क्रोशिया करेंगे, फिर दो चेन लेंगे, एक और ये दो। फिर से हम यहाँ पे एक डबल क्रोशिया करेंगे, इसमें एक डबल क्रोशिया करेंगे, लास्ट वाले पे दो डबल क्रोशिया करेंगे। इसी तरह से करते हुए हमें नाइन्थ राउंड कंप्लीट करना है। सबसे लास्ट वाली जो डबल क्रोशिया आएगी उसी में हमें दो डबल क्रोशिया बनाने हैं और आगे में जितनी भी आएगी सभी में एक एक डबल क्रोशिया करेंगे और बीच में दो चेन का गैप लेंगे। तो चलिए नाइन्थ राउंड करके मैं दिखाती हूँ आपको। तो यहाँ हमारे नाइन्थ राउंड कंप्लीट होते हैं। ये कैमरे में कलर अच्छे से दिख नहीं रही है, लेकिन ये लाइट लेमनी कलर है, ये बहुत ही खूबसूरत सा कलर है ये। तो देखिए मैं यहाँ से काउंट करके दिखा देती हूँ कि मैंने कितनी लाइनें बनाई है। One two three four five six seven eight और ये नाइन। अब यहाँ से कलर चेंज करेंगे। आप अपने मनपसंद कलर से बना सकती हैं। इस तरह से हम लिए। सबसे फर्स्ट वाली डबल क्रोशिया है, यहाँ पे इसे हम ज्वाइंट करेंगे। पहली वाली डबल क्रोशिया यहाँ पे इसे ज्वाइंट करें धागे को इस तरह से। अब यहाँ से हम थ्री चेन लेंगे, वन टू, एक हमने इसे ज्वाइंट किया, इसे भी हम थ्री चेन काउंट करेंगे। अब देखिए हर चेन पे डालते हुए हमें डबल क्रोशिया बनाना है। जो लास्ट वाला डबल क्रोशिया है इसमें हम दो बनाएंगे, एक और ये दो। अब जो बीच में हमारी गैप है यहाँ भी हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक और ये दो। फिर से जितने डबल क्रोशिया सभी में एक एक डबल क्रोशिया करेंगे हम, और लास्ट वाले में दो डबल क्रोशिया करेंगे और बीच में जहाँ दो चेन का गैप लिए हैं वहाँ भी हम दो डबल क्रोशिया करेंगे। इसी तरह से करते हुए ये राउंड कंप्लीट करेंगे और इसके नेक्स्ट राउंड में हर चेन के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया करेंगे। वहाँ कहीं भी बढ़ाना और घटाना नहीं है इसकी बाद वाली लाइन में, वो भी हम रेड कलर से ही बनाएंगे।
चलिए तो ये दो लाइनें कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं कि आगे कैसे बनाना है। इस तरह से लिया हमने, इस चेन में डालेंगे। लास्ट वाले पे दो डबल क्रोशिया बनाना है, एक बार और बनाएँगे इसमें। बीच वाले पे दो बनाएँगे, ऐसे। तो चलिए पूरा राउंड कंप्लीट कर लेते हैं, इसके नेक्स्ट राउंड में पूरा हर चेन पे डालते हुए एक एक डबल क्रोशिया करते हुए कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे हमारी एलेवेंथ राउंड कंप्लीट हुई। अब देखिए किस तरह से करना है हमें। यहाँ पहले थ्री चेन ले लेंगे, वन टू थ्री, इसी जगह पे डालेंगे जहाँ हमने इस जॉइंट किया हुआ है। One chain one double crochet count करेंगे, ये वाला दो हो गया, तीन डबल क्रोशिया, दो चेन ले लेंगे, एक और ये दो, फिर इसी जगह पे डालेंगे और दो डबल क्रोशिया, तीन डबल क्रोशिया और करेंगे, एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया और ये तीन डबल क्रोशिया। अब यहाँ से सात चेन लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात। तो ऐसे पे धागा ले लेना है इस तरह से। यहाँ से हम सिक्स डबल क्रोशिया स्किप करेंगे, one two three four five six और सेवेंथ में डालेंगे, इसे डबल क्रोशिया करेंगे, यानी छः डबल क्रोशिया छोड़ देना है, सातवें नंबर वाले डबल क्रोशिया पे इस तरह से डबल क्रोशिया करेंगे। फिर से यही रिपीट करेंगे, तीन डबल क्रोशिया, दो चेन और तीन डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया हो गया, तीन डबल क्रोशिया, दो चेन ले लेंगे, एक और ये दो, फिर इसी जगह पर डालेंगे और दो डबल क्रोश, तीन डबल क्रोशिया और करेंगे, एक दो और ये तीन, फिर से सात चेन लेंगे। इसी तरह से करते हुए पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे, यहाँ के इसे ज्वाइंट करेंगे। तो चलिए ये राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ पे हमारी बारहवीं लाइन कंप्लीट हो गई। अब यहाँ पे कलर चेंज करेंगे। कलर चेंज करते हुए जहाँ हमने सिक्स डबल क्रोशिया बनाया था और दो चेन का गैप लिया था, यहाँ पे क्रोशिया डालेंगे। पहले चेन से निकाल लेंगे इसे, धागे को टाइट करना है। यहाँ पे क्रोशिया पे धागा लेंगे और जो यहाँ पे हमने सेवन चेन बनाया है यानी सात चेन, यहाँ पे डालते हुए डबल क्रोशिया करेंगे हम। सात डबल क्रोशिया करेंगे पहले, दो डबल क्रोशिया हो गया, तीन डबल क्रोशिया, चार डबल क्रोशिया, पाँच डबल क्रोशिया, छः डबल क्रोशिया और ये सात डबल क्रोशिया, यानी सेवन डबल क्रोशिया हो गया। सेवन डबल क्रोशिया के बाद टू चेन लेंगे, वन और ये टू, फिर से सेवन डबल क्रोशिया करेंगे हम, one double crochet, two double crochet, three double crochet, four double crochet, five double crochet, six double crochet और ये सेवन डबल क्रोशिया, यानी सात डबल क्रोशिया करेंगे, फिर दो चेन लेंगे, फिर सात डबल क्रोशिया करेंगे, फिर से इसके बीच में आ जाएंगे, तीन डबल क्रोशिया, दो चेन जो हमने लिया था इसके बीच में आएंगे और सिंगल क्रोशिया से इस तरह से ज्वाइंट कर लेंगे। तो इसी तरह से यही डिजाइन फिर से हम यहाँ रिपीट करेंगे। यहाँ भी हम इसी तरह से बनाएंगे, सात डबल क्रोशिया, दो चेन, सात डबल क्रोशिया, फिर यहाँ सिंगल क्रोशिया से ज्वाइंट करेंगे, यहाँ सिंगल क्रोशिया से ज्वाइंट करेंगे, फिर यहाँ पे आएंगे सात डबल क्रोशिया, दो चेन, सात डबल क्रोशिया, जैसे मैंने यहाँ पे बनाया, यहाँ भी बनेगी, यहाँ भी इसी तरह से करते पूरा राउंड आके कंप्लीट करेंगे और यहाँ आके ज्वाइंट करेंगे। तो चलिए पूरा राउंड इसी तरह से कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। तो देखिए मैंने ये डबल क्रोशिया की लाइन कंप्लीट कर ली है, ये पत्तों वाली डिज़ाइन। अब मैं ये डिज़ाइन बना रही हूँ तो सेम इसी तरह से जैसे मैंने पहली लाइन में बनाई हुई थी, सेम इसी तरह से यही लाइन रिपीट करनी है। तो इसी तरह से फिर यहाँ पे बनाएंगे। देखिए किस तरह से मैंने बनाया, three double crochet, two chain, three double crochet, फिर इसी तरह से करेंगे, फिर से सेवन चेन लेंगे, one two three four five six seven, seven chain लिया हमने। क्रोशिया पे धागा लेंगे और यहाँ पे डबल क्रोशिया करते हुए फिर से हम इसी तरह से बनाएंगे, one double crochet, two double crochet, three double crochet, two chain, one two, फिर से लेंगे हम थ्री डबल क्रोशिया करेंगे, one double crochet, two double crochet और ये थ्री डबल क्रोशिया। फिर से हम सेवन चेन लेंगे, one two three four five six और ये सेवन, सेवन चेन लिया हमने और यहाँ पे किसे जॉइंट कर देंगे। सबसे फर्स्ट वाली चेन जो हमने ली हुई थी यहाँ पे इसे डालेंगे, स्लिप स्टिच करते हुए इसे जॉइंट कर लेंगे और पहले चेन से निकाल देंगे और यहाँ पे धागे को काट लेना है हमें।
सेकंड लाइन हमारी डिज़ाइन की कंप्लीट हुई। One two three line complete हुई। फोर्थ लाइन में फिर से हम यहाँ पे बीच में सिंगल क्रोशिया करेंगे। जो हमारी three double crochet, two chain, three double crochet, यहाँ पे सिंगल क्रोशिया करेंगे। फिर यहाँ से हम क्रोशिया पे धागा लेंगे। फिर जो हमने सेवन चेन बनाया हुआ है, यहाँ पे पहले सेवन डबल क्रोशिया बनाएंगे। One double crochet, two double crochet, three double crochet, four double crochet, five double crochet, six double crochet और ये seven double crochet. Seven double crochet करने के बाद टू चेन लेंगे हम, वन और ये टू, टू चेन लिया हमने। फिर से हम सेवन डबल क्रोशिया करेंगे इसी जगह पे, यानी सात डबल क्रोशिया, दो चेन और सात डबल क्रोशिया जो हमने सात चेन लिया हुआ है उसके बीच में हमें बनाना है। अगर आज की वीडियो आप सबको अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। ये हमने तीन डबल क्रोशिया बना लिया है, यानी थ्री, ये हो गया फोर, फाइव, सिक्स और ये seven. Seven double crochet, two chain, seven double crochet. इसके बीच में आएंगे रेड कलर वाले जो हमारे टू चेन का गैप है यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे सिंगल क्रोशिया से ज्वाइंट करेंगे। फिर यही रिपीट करेंगे। तो इसी तरह से करते हुए हम बनाएंगे। फिर अगली राउंड आएंगे, फिर से हमारी ये डिज़ाइन चलेगी। यहाँ पे आएंगे, पूरा राउंड करने के बाद ज्वाइंट करने के बाद यहाँ पे हम थ्री चेन पहले बनाएंगे, फिर three double crochet, two chain, three double crochet, फिर सेवन चेन लेंगे, यहाँ पे ज्वाइंट करेंगे। ये डिज़ाइन फिर हमारी यहाँ बननी शुरू हो जाएगी। तो इसी तरह से करते हुए हम जितनी बड़ी आपको चाहिए उतने बड़े बनाएं। तो मैं यहाँ पे छठ के लिए बना रही हूँ, तो इसे आप उसी अनुसार बनाएं। जो डलिया होती है जिसमें ले जाया जाता है प्रसाद, उसके अनुसार आप उसके अनुसार उतना बड़ा बना लें, या फिर आप छोटा सा थाली ढकने के लिए भी बना सकते हैं, या फिर टेबल ढकने के लिए भी बना सकती हैं। तो चलिए उतना लंबा पूरा बना लेते हैं, उसके फिर आपको दिखाते हैं।
तो यहाँ पे देखिए हमारी thalposh रेडी हो गई। मैंने यहाँ पे मोती ऊपर से लगाए हुए गोंद से, आप चाहे तो इसे सुई धागे से भी लगा सकती हैं। तो मैंने सिर्फ इसे गोंद से लगाया हुआ है। तो देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है और बहुत ही ज़्यादा बड़ी है ये thalposh. मैंने साइड में लटकन भी लगाए हुए हैं इस तरह के।
अगर आज की वीडियो आप सबको अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। उम्मीद है आज की वीडियो आप सबको अच्छी लगी होगी। तो देखिए ये आप छठ में इसे यूज़ कर सकती हैं, परात में ढकें या फिर आप इसे दौरी या दौरा जो कहते हैं उसमें भी ढक सकती हैं आप इसे। तो देखिए कितनी बड़ी है ये।